गुलाब जामुन की perfect chasni बनाने के लिए यहाँ पर हमने तीन कटोरी चीनी ली है। कोई भी एक माप ले लीजिएगा आप, कप, ग्लास या कटोरी। तो तीन कटोरी चीनी डाली हमने, तीन कटोरी हम पानी डालेंगे। जितनी चीनी उतना ही हम पानी डालेंगे इसमें। और अब हम गैस पे रख देते हैं और छः सात इलायची का पाउडर डाल दिया है अच्छे से फ्लेवर के लिए। चाशनी में अच्छे से बॉयल आ गया है। अब हम आधा चम्मच दूध डाल देंगे ताकि चाशनी हमारे बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाए। तो इसकी जगह पे थोड़ा सा नींबू का रस डाल सकते हो या फिर नींबू को छिलके भी डाल सकते हो ताकि चाशनी हमारी एकदम से क्लियर हो जाए। तो ये देखिएगा, दूध डालने से बिल्कुल गंदगी अलग हो गई है चीनी के अंदर की, और चाशनी बिल्कुल हमारी क्लियर हो गई है। तो इस तरीके से आप चाशनी को क्लियर कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा फ्रूट कलर डाल रही हूँ ताकि चाशनी हमारी अच्छी दिखे। तो आपकी आपकी मर्जी, आप डालें या ना डालें। तो हम छः सात मिनट तक अच्छे से बॉईल करेंगे और उसके बाद हम चेक करेंगे। ये देखिएगा, बिल्कुल perfect chasni हमारी तैयार है। हल्का सा तार बन रहा है इसमें। ऐसी ही हमें गुलाब जामुन की चाशनी बनाना चाहिए।